छोटा पैकेट बड़ा धमाका निकलेगी ajaydevgn साहब की ये मूवी यानी कि Shaitaan. हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका Shaitaan मूवी के ऑफिशियल पोस्टर रिव्यू के एपिसोड में। इवन दोस्तों यहाँ पे एडिशनल जो अपडेट है इस मूवी से रिलेटेड हम इस वीडियो में दोस्तों आपको देंगे। वहीं क्या एक बार फिर से दोस्तों ajaydevgn की मैदान मूवी पोस्टपोन होने वाली है, क्योंकि यहाँ पे जहाँ उसी दिन रिलीज हो रही बड़े मियाँ छोटे मियाँ का एक से एक अपडेट आ रहा है, मैदान का नहीं आ रहा। तो फैंस को गाइस इस बात का डर है। तो कर लेंगे बात, तो भाई लाइक और सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको ajaydevgn साहब की मूवीज से के भी अपडेट्स मिलते रहे। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दोस्तों मैं यहाँ पे मैदान Shaitaan इन दोनों मूवी के अपडेट्स आपको दूं और यहाँ पे आज जो पोस्टर आया है Shaitaan का उसका रिव्यू करूं, उससे पहले दोस्तों हम लोग एक बार हाइप चेक कर लेते हैं, क्योंकि लोग बोल रहे हैं कि हाइप नहीं है, हाइप नहीं है। Shaitaan मूवी का दोस्तों देखो इस वक्त जो हाइप है मेरे हिसाब से वो ग्राउंड लेवल में है, जो कि बहुत ज़बरदस्त है। जिससे भी पूछते हैं कि कौन सी मूवी देखोगे, नेक्स्ट मूवी देखने का आपका कौन सा प्लान है, तो गाइज यहाँ पे none other than Shaitaan movie का ही नाम आता है, क्योंकि लोगों के दिमाग में ये बात है कि ajaydevgn अगर कोई कंटेंट ला रहे हैं तो वो गलत नहीं ला रहे होंगे, या फिर कोई ऐसा नहीं आ, मतलब गाइज यहाँ पे क्रिंच या फिर आप लोग ऐसा कह सकते हो कि कोई रेगुलर बेस्ड मूवी का कंटेंट नहीं होगा, ये अलग कंटेंट है। ajaydevgn दोस्तों इसी मूवी पे हाथ आजमाते हैं और ऊपर से लोगों को ये बात पता चल चुकी है कि गुजराती मूवी का रीमेक है यानी कि वश का, और पहली बार दोस्तों किसी रीमेक मूवी को इज्जत मिलने वाला है, क्योंकि vashMovie को उतना अप्रिशिएशन नहीं मिला था क्योंकि रीजनल मूवी थी और वो मूवी हिंदी में भी डब नहीं है, इवन किसी ओटीटी प्लेटफॉर्म में है ही नहीं। तो ऐसे में गाइस आप लोग कह सकते हो कि Shaitaan मूवी बहुत तगड़ा हाइप लेके बैठी हुई है। लेकिन अगर अगर हम लोग दोस्तों चेक करें कि आखिर बुक माई शो में क्या interest, IMDb most anticipated list में कहाँ है, तो गाइस देखो बुक माई शो में सिर्फ और सिर्फ दस दस या ग्यारह हज़ार गाइस इसका बुक माई शो इंटरेस्ट है। अभी देखा जाए तो गाइस मूवी को रिलीज़ होने में टाइम है, मतलब आठ मार्च को मूवी रिलीज़ होगी, यानी कि गाइस ये जो मूवी है आप लोग कह सकते हो कि अभी लगभग भी लगभग बीस बाईस दिन रहता है। हालांकि किसी बड़े स्टार की मूवीज़ का बीस बाईस दिन पहले आ, मतलब काफ़ी गाइस बातचीत होने लगती है। हाँ इसकी बातचीत तो नहीं है, लेकिन गाइस लोगों ने दिमाग में ये बात बिठा रखा है कि मूवी को देखना है। लेकिन गाइस जहाँ यहाँ पे इसके इतने कम इंटरेस्ट है, वहीं गाइस अगर हम लोग IMDb की मोस्ट एंटिसिपेटेड लिस्ट चेक करते हैं तो नंबर एक में जहाँ आर्टिकल तीन सौ सत्तर है आपको देखने को मिल रहा होगा बीस इक्कीस परसेंट, दूसरे में गाइस Shaitaan है। जी हाँ गाइस Shaitaan यहाँ पे दूसरे में है बारह दशमलव सात परसेंट के साथ, जो इस बात की गवाही दे रहा है कि मूवी का हाइप दुरुस्त है, अच्छा हाइप है। बाकी गाइज यहाँ पे काफ़ी सारे लोग इस मूवी का बजट भी मेरे से पूछते हैं। तो गाइज देखो Shaitaan मूवी एक हॉरर थ्रिलर मूवी है और जिसमें ऐसे कोई बहुत बड़े बड़े स्टार नहीं है। ajaydevgn का अगर हम लोग छोड़ दें तो आर माधवन है, ज्योतिका है, आ, उनका भी गाइज एक पोस्टर आया है जिसमें वो काफ़ी इंटेंस, उनका मतलब डर डरी भी लग रही है वो काफ़ी। लेकिन गाइज कह सकते हैं कि इस मूवी को बनाने में ज़्यादा पैसा नहीं लगा, लगभग पचास साठ करोड़ इसका बजट है। मतलब आ, पूरा प्रोडक्शन कॉस्ट मिला के गाइज इस मूवी को पचास करोड़ रुपए में बना दिया गया होगा। अभी ये जो बजट है क्या ajaydevgn के फीस के बाद है या पहले नहीं पता, लेकिन गाइज गूगल तो यही बजट बता रहा है। अगर गाइज यहाँ पे हम लोग चेक करें कि आखिर कौन सा पोस्टर आया है इस मूवी का, क्योंकि देखो भाई ajaydevgn की मूवी के गाइज देखो काफ़ी सॉन्ग भी आ चुके हैं जिसके ऊपर हम लोग रिएक्ट नहीं करें। देखो भाई इतना तो गाइज देखो मैं आ, वीडियो नहीं बना सकता, लेकिन गाइज देखो जो चीज़ जायज़ है उसके ऊपर हम लोग रिएक्ट जरूर कर सकते हैं। अभी गाइज यहाँ पे हम लोग एक जो पोस्टर आया है उसकी बात करें कैसे वो लग रहे हैं, तो गाइज ajaydevgn ने एक पोस्ट डाला है, लिखा है जब बात अपने परिवार पे आए तब वो हर शैतान से लड़ जाएंगे, taking over cinema on eight March. तो गाइस यहाँ पे ajaydevgn का ये ये वाला जो लुक है ये काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा है, इसमें वो निडर लग रहे हैं और ऐसा लग रहा है कि गाइस वो शैतान के छक्के छुड़ा देंगे। देखो भाई मैं उस मूवी को गाइस देखो देखा हूँ नहीं, vashMovie को, तो मेरे से अगर कोई पूछे कि सबसे ज़्यादा मुझे किस मूवी का इंतज़ार है तो गाइस मुझे इस मूवी का इंतज़ार है। तो गाइस ये जो मूवी है ये मुझे लगता है कि एक मच एंटिसिपेटेड मूवी है जो कि छोटा पैकेट बड़ा धमाका निकलेगी। मूवी का बजट जितना भी होगा गाइस ये मूवी उसके तीन चार गुना ज़्यादा कमाने वाली है। जैसे देखो देखो भाई दृश्यम भी अब एक रीमेक मूवी थी, तो उस वक्त लोग कह रहे थे कि यार बॉलीवुड की बॉलीवुड का बेड़ा गर्क है और दृश्यम भी अब फ्लॉप होने वाली है। लेकिन गाइस दृश्यम ने कह सकते हैं कि दो सौ ढाई सौ करोड़ का नेट कलेक्शन कुछ किया था। और मुझे लग रहा है कि दोस्तों ये जो मूवी है अगर तो लोगों को इसका स्वाद पसंद आ गया और अगर तो विकास बहल ने दोस्तों अच्छे से बनाया होगा तो ये मूवी कह सकते हैं कि दोस्तों आ, मतलब 200 करोड़ इवन 300 करोड़ का भी चेहरा देख सकती है। जबकि हमें पता है कि मूवी का हाइप ऐसा नहीं है कि 50 करोड़ 30 करोड़ की ओपनिंग ले ले, मतलब हाइप तो है लेकिन ये 30-40 करोड़ वाली ओपनिंग वाली हाइप नहीं है, ये हाइप है 10-15 करोड़ वाली ओपनिंग की। देखते हैं गाइस क्या होता है। बाकी गाइस काफ़ी सारे लोग मैदान का भी मेरे से अपडेट मांग रहे हैं, मैदान मूवी का अपडेट क्या है। तो देखो भाई मैदान मूवी का जो गाइस यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं कि ये मूवी पोस्टपोन हो जाएगी, देखो होनी चाहिए पोस्टपोन, इस बार हकीकत में पोस्टपोन कर दो, लेकिन गाइस ये मूवी पोस्टपोन नहीं होगी। मुझे लगता है कि इस बार बोनी कपूर इस मूवी को रिलीज़ करके रहेंगे, क्योंकि ऑलरेडी गाइस कई बार इस मूवी को पोस्टपोन कर दिया गया है। लेकिन गाइस यहाँ पे जो गैप है ना ये काफ़ी ज़्यादा गाइस गलत है। मतलब अगर आप लोग देखो आठ मार्च को मूवी रिलीज़ हो रही है Shaitaan, फिर अगले ही महीने एज गाइस कह सकते हैं कि बिल्कुल एक महीने बाद मूवी अगर ईद में ये लोग सोच रहे हैं रिलीज़ करने का तो वो अगले ही महीने आ जाएगी दस या बारह तारीख के बीच में, जब भी ईद होगा, मतलब दस तारीख ही आप लोग मान लो। तो कह सकते हैं कि दोस्तों यहाँ पे आ, इस मूवी को रिलीज़ किया जा रहा है, जिसके ऊपर ऑफिशियली जो पोस्टपोन है उसका कोई अपडेट नहीं है। लेकिन अगर मेरे से पूछा जाए तो गाइज़ इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाना चाहिए, इवन एक या दो महीना। हालांकि अगले महीने फिर काल की मूवी आ रही है, लेकिन अगर हम लोग देखें तो गाइज़ पहले तीन मूवी थी, एक देवरा साउथ की मूवी, मैदान और बड़े मियाँ छोटे मियाँ। लेकिन अब देवरा चली गई है तो गाइस ईद का मज़ा सिर्फ अक्षय कुमार थोड़ा चखेंगे, ईद का ईदी सिर्फ अजय अक्षय कुमार को थोड़ा मिलेगा, ajaydevgn भी भाई साहब यहाँ पे हाथ कह सकते हैं कि दोस्तों आजमाएंगे ना, तो देखते हैं क्या होता है। लेकिन गाइस वो अभी रूमर्स ही है जो कह रहे हैं कि पोस्टपोन हो गई। क्या कुछ है कहना आपका इसमें बताओ। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।